राधे राधे, भगवान की कृपा से आप सब अच्छे होंगे। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि हम Rasoighar में कौन से ऐसे कार्य करें जिससे कि हमारे घर में अन्नपूर्णा का वास हो और हमारे Rasoighar में माता का आशीर्वाद बना रहे और maaLaxmi की कृपा हमारे घर पर होती रहे। पहले तो हमें अपने Rasoighar को बिल्कुल साफ सुथरा रखना चाहिए। Rasoighar जैसा भी हो, छोटा हो, बड़ा हो, नया बना हो, पुराना हो, लेकिन सफाई उसमें अवश्य ही होनी चाहिए। और उसमें से जितने टूटे फूटे बर्तन हैं, चटके हुए डिब्बे हैं, टूटे हुए डिब्बे हैं, वो सारे बाहर फेंक देने चाहिए और अच्छा सामान लाकर उसमें रखना चाहिए, अच्छे बर्तन लाके उसमें रखने चाहिए। और हम हमें अपने Rasoighar से कभी भी ये चार चीज़ें ख़त्म नहीं होने देनी चाहिए। पहला है आटा, दूसरा है बेसन, तीसरा हल्दी और चौथा है चीनी। ये सारी चीज़ें कभी भी ख़त्म नहीं होने देनी चाहिए। जैसे ही डिब्बे में दिखे कि ये वस्तुएं कम रह गई हैं तो अवश्य लाकर उन डिब्बों को भर देना चाहिए। इन डिब्बों को कभी भी खाली नहीं होने देना चाहिए, नहीं तो हमारा शुक्र ग्रह और गुरु ग्रह खराब हो जाता है, जिससे कि धन, नौकरी, व्यापार में फिर मुश्किलें आती हैं और फिर धन की कमी होती है और maaLaxmi की कृपा की जो कमी है वो होने लगती है। इसलिए कभी भी इन चार चीज़ों को ख़त्म नहीं होने देना चाहिए। और Rasoighar में कभी भी रात को जूठे बर्तन छोड़ने नहीं चाहिए। अगर कोई मेड आती है तो फिर जूठे बर्तनों में से जूठन सारी डस्टबिन में फेंक कर उनमें पानी डालकर रख देना चाहिए, जिनसे कि जूठे बर्तनों की जो नेगेटिविटी है वो घर में ना फैले। और Rasoighar में जाले कभी भी नहीं लगने देने चाहिए। जैसे ही कोई जाला दिखे उसे उसी वक्त साफ कर देना चाहिए। और Rasoighar की जो राशन रखने वाली अलमारी है वो कभी भी टूटी हुई नहीं होनी चाहिए। अगर वो ज़्यादा ही टूट गई है तो उसे नई बनवा लेनी चाहिए। अगर मुरम्मत हो सकती है तो मुरम्मत करवा लेनी चाहिए, लेकिन राशन वाली अलमारी को कभी भी टूटा हुआ नहीं रखना चाहिए।
और उसमें से सामान निकाल कर जब हमने राशन का सामान उसमें से निकाल लिया तो उसी वक्त बंद कर देनी चाहिए, कभी भी खुली नहीं रखनी चाहिए। और Rasoighar में रात को जब सारा काम हो जाता है, सारी सफाई करके एक कटोरी में कपूर और दो लौंग डालकर जला देनी चाहिए। इससे अन्नपूर्णा का वास घर में बना रहता है और माँ अन्नपूर्णा की कृपा होती रहती है। और Rasoighar में कभी भी चाकू वगैरह सामने ही नहीं रखने चाहिए और ना ही लटका कर रखने चाहिए। इन्हें कि, इन्हें किसी शेल्फ पर सहेज कर या पीछे करके रखना चाहिए, जिससे कि ये सामने ना दिखें। और Rasoighar में जब हम सब्जी बनाते हैं या कोई चीज़ बनाते हैं तो उसे कभी जूठा नहीं करना चाहिए। जो औरतें ऐसा करती हैं उनके घर में फिर गरीबी आती है। पहले साफ और सुच्ची चीज़ निकाल कर भगवान को भोग लगाना चाहिए और कभी भी बनी हुई सब्जी में उंगलियां मारकर उसका नमक वगैरह चेक नहीं करना चाहिए, ये अच्छा नहीं होता। ये गरीबी को बुलावे का संकेत होता है। इस तरह से हमें अपनी Rasoighar में सारी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। अगर हम ऐसा करते हैं तो माँ अन्नपूर्णा का वास हमारे घर में बना रहता है और maaLaxmi की कृपा भी बनी रहती है। आशा है कि आपको मेरा ये वीडियो लाभप्रद लगेगा। अगर पसंद आए तो इसे शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय माता दी।